गोवा की पूर्व राज्यपाल और वरिष्ठ नेता और लेखिका mridula sinha अब हमारे बीच नहीं रही हैं और उनके निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित गृह मंत्री अमित शाह और कई बीजेपी नेताओं ने श्रद्धांजलि व्यक्त की है। अगर mridula sinha जी के जीवन की बात की जाए तो वो एक वरिष्ठ लेखिका थी जिन्होंने लेखन के क्षेत्र में न जाने कितनी अभूतपूर्व चीज़ें हमें प्रदान की हैं। 1964 से लेखन प्रारंभ करने वाली mridula sinha की 1956-57 से प्रारंभ हुई लेखनी की यात्रा कभी रुकती कभी थमती रही। 1977 में पहली कहानी कादम्बिनी पत्रिका में छपी। तब से लेखनी भी सक्रिय हो गई। विभिन्न विधाओं में लिखती रहीं। गांव गरीब की कहानियां तो राजघरानों की भी कहानियां लिखी। रधिया की कहानी है तो रजिया और मैरी की भी है। लेखनी ने सीता, सावित्री, मंदोदरी के जीवन को खंगाला है। उनमें से आधुनिक बेटियों के लिए जीवन संबल ढूंढा है। तो जल, थल और नभ पर पांव रख रही आज की ओजस्विनियों की गाथाएं भी हैं। लोक संस्कारों और लोक साहित्य में स्त्री की शक्ति समर्थ ढूंढती लेखनी उनमें भारतीय संस्कृति के अथाह सूत्र पाकर धन्य धन्य हुई है। लेखिका अपनी जीवन यात्रा पगडंडी से प्रारंभ कर गोवा के राजभवन में पहुंची और राज्यपाल का पदभार भी संभाला। 27 नवंबर 1942 को बिहार के मुजफ्फरनगर के छपरा गांव में जन्मी mridula sinha गोवा की पहली महिला राज्यपाल थी। राजनीति के अलावा साहित्य की दुनिया में सिन्हा का नाम काफ़ी ऊंचा था। वो काफ़ी मशहूर हिंदी लेखिका थी। उनके लेख हमेशा राष्ट्रीय अखबारों में छपते रहे। उन्होंने अपने जीवन में 46 से ज़्यादा किताबें लिखी। इतना ही नहीं, राजमाता विजयराजे सिंधिया की जीवनी भी सिन्हा ने लिखी थी। राजनीतिक जीवन की बात करें तो बीजेपी के वरिष्ठ नेता सिन्हा भाजपा की महिला मोर्चा की अध्यक्ष रह चुकी हैं। उन्होंने मानव संसाधन विकास मंत्रालय के सेंट्रल सोशल वेलफेयर बोर्ड की चेयरपर्सन का पद भी संभाला है। इसके अलावा वो जयप्रकाश नारायण की समग्र क्रांति का भी हिस्सा रही। सिन्हा के पति डॉक्टर रामकृपाल सिन्हा एक कॉलेज में लेक्चरर थे, जो बाद में बिहार सरकार में कैबिनेट मंत्री भी रहे। और अब वरिष्ठ लेखिका, नेत्री और एक ऐसा व्यक्तित्व जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करता है, अब हमारे बीच नहीं रहा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.